ये वीडियो उन सभी पेरेंट्स के लिए है जिनके बेबीज में अभी teething की प्रोसेस स्टार्ट होने वाली है। यानी कि जब बेबीज के ओरल कैविटी में मिल्क टीथ इरप्ट होना स्टार्ट करते हैं, उस प्रोसेस को हम कहते हैं teething, जो जनरली चार महीने से चौदह महीने तक कभी भी स्टार्ट हो सकती है। बेबीज में ट्वेंटी मिल्क टीथ होते हैं, हर एक दांत की खुद की एक एज है इरप्ट होने की, जो यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं। बेबीज के जो गम्स होते हैं वो उनमें स्वेलिंग होती है, ड्रूलिंग काफी ज्यादा होती है, यानी कि लार बहुत ज्यादा बनती है और गम्स में बहुत इरिटेशन होती है, जिसकी वजह से जो भी चीज बेबीज के हाथ में आती है, टॉयज हो गए, वो एकदम अपनी ओरल कैविटी में लेना चाहते हैं, जिसकी वजह से कई बार फीवर या फिर डायरिया की कंडीशन आ जाती है। तो ऐसी कंडीशन में आप गम्स में मसाज कीजिए और उन्हें ठंडी चीजें दीजिए। जितने भी टॉयज हैं उनको बार बार क्लीन कीजिए, ताकि अगर बेबीज उनको बार बार ओरल कैविटी में लें तो उनको इन्फेक्शन ना हो।